हेलो श्रुमेंट सगराओं को इस च्ट की और ज्यादा प्रैक्टिस करनी है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी आप उनको चेक कर सकते हो और बहुत अच्छी से आपको इस च्ट की प्रैक्टिस कर सकते हो अभी उपर के साइन थोड़े उल्टे सीधे हो जैसे य होता है समझते बातो तो आपको क्या करना है सुरुवाट में ही सुरुवाट में ही इसकुइए कॉस्स से डिवाइड कर दे ने क्यूँ क्यों क्यूंकि साइन अपॉन कॉस जो होता है और यह नहीं तो फिर आप बहुत लैंदि कर देंगे स्कॉश्शन को अगर आपको यह नहीं रहा कि भाई हम्हें करना क्या है अगर आपको यह वाला याद नहीं रहा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी है क्षीव जांधी यह निम्डेटर है यह दिस ऋनुम्डेटर इस इस डिनोम्डेटर अगर हम दॉनों में कॉस यह से करते हैं निम् είναι Center में BE qos ऑसे से डिवाइड दोनों में अगर कोस हें से टिवाइड करते तो कोई दिक्कत परिसानी वाली बात नहीं है कोई दिक्कत परिसानी वाली बात नहीं है जाहां सुनना मेरी बात अगर साइन को समय क्षिन आजाए और यह साइन थोड़े अलग हूँ, कौस का और बन का, तो अगर आंसर देख लिए करो क्या लाना है तुमें, आंसर अगर 10 में लाना है, तो 10 लाने के लिए साइन अपॉन कौस होना चाहिए, तो कौस से डिवाइड करना है, तो मैंने क्या किया, देखो जो numerator की ट्रम्स थे न सब में कॉस से डिवाइड करा यहां पर भी डिवाइड करा डिनॉम्नेटर में तो कितना बन जाएगा साइन पॉन कॉस 10 हो जा जाएगा यह माइनस का बन हो जाएगा और बन पॉन कॉस होता है सैक ए अप्र। इसके बाद बहुती इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूं ध्यान से कान खुले रखके बिल्कुल सुनना क्या इसके बाद आप denominator पार्ट को कुछ भी नहीं करेंगे क्या बोला मैंने कि इसके बाद आप denominator पार्ट को कुछ भी नहीं करेंगे ठीक है तो क्या करेंगे सिर्फ numerator वाले पार्ट में इस 1 की value रखेंगे क्या रखेंगे वो बाद मैं बताता हूँ पहले इसको और इसको एक साथ लिख लो यानि टैने प्लस से के एको एक साथ लिख लो माइनस का वन अलग कर लो और नीचे टैने प्लस का वन माइनस से के मैंने बोला ना नीचे कुछ मत करना नीचे कुछ भी नहीं करना है नीचे को क्या कर나 है? इस वन को चेंज करना है, इस One को चेंज करना है, कैसे चेंज करेंगे दिखना? 1 प्लस 10 स्कॉ eager theta जो होता है, बटा सैक स्कॉ like theta होता है, तो अगर मुझे इस One की वैलू रखनी है, तो क्या One हमारा सैक स्कॉ आर थीटा माइनस का 10 स्कॉ आर थीटा हो बस यहीं से इस question का खलास हो जाता है यहीं से question विल्कुल finish हो जाता है यह question यहीं से finish कैसे यह तो ऐसी रहेगा 10 a plus का sec a यह ऐसे ही रहेगा और इस one की जगए हम लिख देंगे यह वाली identity यानि sec square a minus का 10 square a upon मैं ने बोला कुछ भी change नहीं करोगे कुछ भी change नहीं करना है 1% तुम्हें कुछ चेंज नहीं करना है तो 10 a plus का one minus का sec a कुछ भी change आप नहीं करेंगे बात समझ में आई कुछ तो आ गई होगी बात समझ में है आउद दो फिर से फटाफट समझा देता हूँ एक लाइन में क्या है यहां पर मुर्य टरमे और डिनॉमिनेटर में नूमिरे डिनॉमिनेटर में दौनों में कॉस से 2 स्पाइड कर दिया plus second है यहाँ पर minus यहाँ पर a square minus b square क्या होता है a plus का b क्या जाएगा a plus का b a minus का b यी यनि second minus का tan a कुछ ऐसा result आएगा upon में क्या आएगा upon में आजाएगा टैन a plus का 1 minus का second यहाँ सुननों ज्याँ से a square minus b square बिटा होता है A plus B A minus B क्या कुछ common मिल रहा है क्या तो 10 A plus 10 A यहां भी है ले लो common तो भाई या चाहे 10 A plus 10 A बोलो चाहे 10 A plus 10 A बोलो एक ही बात है वो तो मैंने 10 A plus 10 A ले लिया common तो bracket में क्या बचेगा यहां तो बचा 1 minus bracket यह common चला गया तो यहां से आगया सेक A माइनस का टैने आई होब आपको इची संग में आ रही हो अपान में क्या है अपान में है टैने प्लस का बन माइनस का सेक A कुछ ऐसा रजल्ट आएगा अब बस ब्रैकेट ओपन कर दो सॉल्व कर दो ब्रैकेट ओपन कर दो माइनस का मल्टिप्लाई करो प्लस का टैने और देनॉमिनेटर पार्ट को देखो ज़रा ध्यान से क्या ये देनॉमिनेटर पार्ट कैंसल हो जाएगा देखो ये वाला जो ट्रम है न एग्जेट सेम है ध्यान से देखना 10A plus का है तो देखो 10A plus का है 1 plus का है 1 plus का है माइनस का सेके है माइनस का सेके एक ही बात है अगर इसको rearrange कर लिया जाए तो सेम ही चीज है इसका मतलब यह cancel हो गया तो आपका जो beta answer आया है वो सेके plus का 10A आया है और कभी-कभी मैं तुम्हें पेपर में यही प्रूफ करने को आता है कभी-कभी पेपर में यही प्रूफ करने को आता है ठीक है कभी-कभी यही प्रूफ करने को आता है लेकिन इसमें हमें कुछ अलग प्रूफ करना है क्या प्रूफ करना है इसमें थोड़ा सा अलग करना है इसमें से के माइनस 10 A करना है वो भी denominator में है तो कोई दिक्कत नहीं है हम लोग क्या करेंगे इसमें multiply डिवाइड कर दो opposite sign से यानि से के माइनस 10 A से multiply और divide कर दीजिए से के माइनस 10 A से multiply डिवाइड तो उपर बन जाएगा A plus B A minus B यानि कि A का square minus B का square ये बन जाएगा ठीक है A square minus B square बन गया और नीचे क्या है सेक A minus का taken क्या हमारा answer आगया सेक square theta minus 10 square theta 1 होता है तो क्या answer हमारा 1 upon सेक ए माइनस का टैन ए आ गया यह सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट दिखा सकते हैं